इस वीडियो में जानिए देव आनंद से जुड़े फिल्मी Quiz और अननोन फैक्ट्स। देव आनंद का जन्म कहां हुआ था? Option A Hindustan, option B Pakistan, option C Afghanistan, option D Nepal. सही जवाब है ऑप्शन बी पाकिस्तान। देव आनंद का जन्म 26 सितंबर 1923 को गुरदासपुर पंजाब में हुआ था, जो अब पाकिस्तान में है। अगला सवाल, देव आनंद साहब ने कौन से सब्जेक्ट में बीए ग्रेजुएशन किया था? Option A economics, option B philosophy, option C English literature, option D history. सही जवाब है इंग्लिश लिटरेचर। देव आनंद ने इंग्लिश लिटरेचर में ग्रेजुएशन किया था गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर पाकिस्तान से। अगला सवाल, देव आनंद की पहली फिल्म कौन सी थी? ऑप्शन ए हम दोनों, ऑप्शन बी हम सफर, ऑप्शन सी हम भी इंसान हैं, ऑप्शन डी हम एक हैं। सही जवाब है ऑप्शन डी हम एक हैं, जो 1946 में आई थी। अगला सवाल, देव आनंद को किस बड़ी हीरोइन से प्यार हुआ था और दोनों शादी करना चाहते थे? Option A Suraiya, option B Geeta Bali, option C Madhubala, option D Nutan. सही जवाब है सुरैया। सुरैया मुस्लिम होने के वजह से देव आनंद से शादी नहीं कर पाई और सुरैया ने फिर कभी शादी नहीं की। अगला सवाल, देव आनंद की पत्नी का नाम बताइए। Option A Kamini Kaushal, option B Geeta Bali, option C Nimmi, option D Kalpana Kartik. सही जवाब है कल्पना कार्तिक। सुरैया से रिलेशन खत्म हो जाने के बाद में देव आनंद ने कल्पना कार्तिक से 1954 में शादी की थी। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए। अगला सवाल, कौन से कलर का कोट नहीं पहनने के लिए देव आनंद पे कोर्ट का बैन लग गया था? Option A white, option B black, option C blue, option D green.
सही जवाब है option B black. Style icon Dev Anand को काले कलर के कोट में देखकर लड़कियां मर मिट जाती थी। देवानंद को देखने के लिए लड़कियां जान जोखिम में डाल देती थी। ऐसे में एक लड़की ने बालकनी से गिरकर अपनी जान गंवाई थी, इसलिए कोर्ट ने देवानंद को काले कलर का कोट पहनने से बैन लगा दिया था। अगला सवाल, देवानंद ने कौन से हीरोइन को पानी में डूबने से बचाया था? Option A Kalpana Kartik, option B Kamini Kaushal, option C Suraiya, option D Nutan. सही जवाब है सुरैया। 1948 की फिल्म विद्या की शूटिंग के दौरान देवानंद ने सुरैया को पानी में डूबने से बचाया था, उनकी बोट उलट गई थी। अगला सवाल, देवानंद ने नवकेतन फिल्म कंपनी कब शुरू की थी? Option A 1947, option B 1949, option C 1952, option D 1955। सही जवाब है ऑप्शन बी 1949। देवानंद ने अपने बड़े भाई Chetan Anand के साथ 1949 में नवकेतन फिल्म कंपनी बनाई और कई सारी फिल्में बनाई। अगला सवाल, वो कौन सा डायरेक्टर था जिसे देवानंद ने पहली बार फिल्म डायरेक्शन का मौका दिया? Option A Hrishikesh Mukherjee, option B Nasir Hussain, option C Gurudutt, option D Shakti Samant. सही जवाब है gurudutt. देवानंद ने gurudutt को पहली बार फिल्म डायरेक्शन का मौका दिया था। फिल्म का नाम था बाजी, जो 1951 में आई थी। अगला सवाल, इनमें से कौन सी फिल्म को देवानंद ने इंग्लिश और हिंदी दोनों भाषाओं में बनाया था? Option A Guide, option B Jewel Thief, option C Johny Mera Naam, option D Hare Rama Hare Krishna. सही जवाब है गाइड। गाइड को डायरेक्ट किया था देवानंद के छोटे भाई Vijay Anand ने। गाइड 1965 में आई थी। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, कमेंट करके शेयर कीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कीजिए। अगला सवाल, इनमें से कौन सी फिल्म में देवानंद ने डबल रोल किया था? ऑप्शन ए तेरे घर के सामने, ऑप्शन बी हम दोनों, ऑप्शन सी काला पानी, ऑप्शन डी CID.
सही जवाब है ऑप्शन बी हम दोनों। हम दोनों 1961 में आई थी। इसमें Dev Anand के साथ थी नंदा और साधना। अगला सवाल, इनमें से कौन सी फिल्म में Asha Parekh ने Dev Anand के साथ काम नहीं किया था? ऑप्शन ए जब प्यार किसी से होता है, option B Mahal, option C Jewel Thief, option D love marriage. सही जवाब है ऑप्शन डी लव मैरिज। इस फिल्म में Dev Anand के साथ माला सिन्हा थी। ये फिल्म 1959 में आई थी। अगला सवाल, इनमें से Dev Anand की कौन सी फिल्म का गाना दिल्ली के कुतुब मीनार में शूट किया गया था? ऑप्शन ए तेरे घर के सामने, ऑप्शन बी असली नकली, ऑप्शन सी जब प्यार किसी से होता है, ऑप्शन डी पेइंग गेस्ट। सही जवाब है ऑप्शन ए तेरे घर के सामने और गाना था दिल का भंवर करे पुकार। फिल्म तेरे घर के सामने 1963 में आई थी। अगला सवाल, इनमें से कौन सी फिल्म से Dev Anand ने फिल्म डायरेक्शन की शुरुआत की थी? ऑप्शन ए तेरे मेरे सपने, option B Prem Pujari, option C Johny Mera Naam, option D gambler. सही जवाब है ऑप्शन बी प्रेम पुजारी 1970 में आई थी। अगला सवाल, इनमें से कौन सी बड़ी हीरोइन को Dev Anand ने अपनी फिल्म में पहली बार ब्रेक दिया था? Option A Hema Malini, option B Rekha, option C Mumtaz, option D Zeenat Aman. सही जवाब है ऑप्शन डी Zeenat Aman. Zeenat Aman को Dev Anand ने Hare Rama Hare Krishna में ब्रेक दिया था। ये 1971 में आई थी। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए। अगला सवाल, Dev Anand मशहूर फिल्म डायरेक्टर शेखर कपूर के क्या लगते हैं? ऑप्शन ए दादाजी, ऑप्शन बी नानाजी, ऑप्शन सी मामा, ऑप्शन डी चाचा। सही जवाब है ऑप्शन सी मामा। शेखर कपूर की मां शील कपूर Dev Anand की बहन है। अगला सवाल, सत्तर के दशक में Dev Anand को इनमें से कौन सी हीरोइन से प्यार हो गया था? Option A Parveen Babi, option B Zeenat Aman, option C Rakhi, option D Hema Malini.
सही जवाब है ऑप्शन बी Zeenat Aman. Dev Anand ने अपनी Biography में खुलासा किया था उनको Zeenat Aman से प्यार हो गया था। अगला सवाल, इनमें से कौन सी फिल्म में देव आनंद ने डबल रोल किया था? Option A Banarasi Babu, option B Joshila, option C Heera Panna, option D Sharif Badmash. सही जवाब है ऑप्शन ए बनारसी बाबू। बनारसी बाबू 1973 में आई थी। इसमें देव आनंद के साथ थी राखी और योगिता बाली। अगला सवाल, इनमें से कौन सी हीरोइन को देव आनंद ने अपनी फिल्म में पहली बार ब्रेक दिया था? Option A Rakhi, option B Dimple Kapadia, option C Poonam Dhillon, option D Tina Munim. सही जवाब है Tina Munim. Tina Munim को देव आनंद ने देश परदेश में ब्रेक दिया था। ये फिल्म 1978 में रिलीज हुई थी। अगला सवाल, इनमें से अमिताभ बच्चन की कौन सी फिल्म देव आनंद को सबसे पहले ऑफर की गई थी? Option A Bombay to Goa, option B Zanjeer, option C Majboor, option D Benaam. सही जवाब है ऑप्शन बी जंजीर। अमिताभ बच्चन से पहले जंजीर देव आनंद, धर्मेंद्र और राजकुमार को ऑफर की गई थी। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए। अगला सवाल, देव आनंद ने अपने बेटे Suneil Anand के लिए कौन सी फिल्म बनाई थी? ऑप्शन ए एक और आनंद, option B Anand Math, option C Anand Ashram, option D Anand और आनंद। सही जवाब है ऑप्शन डी आनंद और आनंद। ये फिल्म 1984 में आई थी। अगला सवाल, 80 के दशक में देव आनंद ने कौन से बड़े हीरो को अपने फिल्म में पहली बार ब्रेक दिया था? Option A Jackie Shroff, option B Anil Kapoor, option C Aditya Pancholi, option D Sanjay Dutt. सही जवाब है ऑप्शन ए Jackie Shroff. Dev Anand ने Jackie Shroff को अपनी फिल्म स्वामी दादा में पहली बार ब्रेक दिया था। ये फिल्म 1982 में आई थी। अगला सवाल, इनमें से कौन सी फिल्म देव आनंद ने कौन से खेल पर बनाई थी? Option A football, option B cricket, option C hockey, option D kabaddi.
सही जवाब है ऑप्शन बी क्रिकेट। देवानंद ने आमिर खान को लेकर अव्वल नंबर नाम की फिल्म बनाई थी जो क्रिकेट पर आधारित थी। ये फिल्म 1990 में आई थी। अगला सवाल, देवानंद की आखिरी फिल्म कौन सी थी? Option A Censor, option B Love at Time Square, option C Mister Prime Minister, option D Chargesheet. सही जवाब है ऑप्शन डी चार्जशीट। ये देवानंद की आखिरी फिल्म थी, ये 2011 में आई थी। और आखिरी सवाल, देवानंद की मृत्यु कौन से शहर में हुई थी? Option A London, option B New York, option C Mumbai, option D Paris. सही जवाब है ऑप्शन ए लंदन। देवानंद की डेथ थर्ड दिसंबर 2011, 88 साल में लंदन में हुई थी। Thanks for watching. Please हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके शेयर कीजिए और आने वाले ऐसे ही नए वीडियोस को पाने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। मिलते हैं किसी और वीडियो में।